नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है छह फरवरी मंगलवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के कोषाध्यक्ष गोविंद देवगिरी महाराज ने कहा है कि अयोध्या के बाद अगर ज्ञानवापी और कृष्ण जन्मभूमि मंदिर हमें मुस्लिम भाईचारे से दे दें तो हम अन्य मंदिरों की ओर नहीं देखेंगे। हमें भविष्य में रहना है, अतीत में नहीं। देश का भविष्य होना चाहिए, अतीत नहीं। गोविंद देवगिरी ने कहा, मैं मुस्लिमों से हाथ जोड़कर अपील करता हूँ कि ज्ञानवापी और कृष्ण जन्मभूमि हिंदुओं को सौंप देना चाहिए। ये आक्रांताओं द्वारा तोड़े गए थे। विदेशी हमलों में पैंतीस सौ हिंदू मंदिर तोड़े गए। हमारे ऊपर ये सबसे बड़े दाग हैं। लोगों को दुख है। अगर वे इस दुख को भाईचारे के साथ खत्म कर देते हैं तो भाईचारा बढ़ाने में मदद मिलेगी। पुणे के आलंदी में उन्होंने कहा, हमने ram mandir का शांतिपूर्ण समाधान ढूंढ लिया। अब क्योंकि ऐसा युग शुरू हो गया है तो, तो हमें उम्मीद है कि अन्य मुद्दे भी शांतिपूर्ण तरीके से हल हो जाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकसभा में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण पर धन्यवाद भाषण दे रहे हैं। प्रधानमंत्री ने कहा, पिछहत्तरवां गणतंत्र दिवस, संसद का नया भवन, सेंगोल की अगुवाई, ये सारा दृश्य अपने आप में बहुत ही प्रभावी था। प्रधानमंत्री ने विपक्ष को लेकर कहा, मैंने जब यहाँ से देखा तो वाकई इस नए सदन में राष्ट्रपति जी की अगवानी का दृश्य सुखद था। साठ से ज़्यादा सदस्य ने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर विचार व्यक्त किए। मैं सभी का आभार व्यक्त करता हूँ। विशेष रूप से विपक्ष ने जो संकल्प लिया है उसकी सराहना करता हूँ। पीएम ने कहा कि विपक्ष की एक एक बात से मेरा और देश का विश्वास पक्का हो गया है। मैंने लंबे समय तक वहां नहीं रहने का संकल्प लिया है। विपक्ष कई दशक तक जैसे यहां सत्ता में बैठे थे, वैसे कई दशक तक वहां विपक्ष में बैठने का संकल्प लिया है, जिस पर आप मेहनत कर रहे हैं। ईश्वर रूपी जनता आपको जरूर आशीर्वाद देगी। चंडीगढ़ मेयर चुनाव को लेकर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। चुनाव अधिकारी अनिल मसीह को सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा, ये स्पष्ट है कि उन्होंने बैलेट पेपर को डिफेस्ट किया। क्या वो इसी तरह चुनाव आयोजित करते हैं? ये लोकतंत्र का मजाक है, ये लोकतंत्र की हत्या है। इस अवसर पर मुकदमा चलाया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि मेयर चुनाव के पूरे रिकॉर्ड को जब्त कर पंजाब एवं Haryana high court registrar general के पास रखा जाए। बैलेट पेपर और वीडियोग्राफी को संभाल कर रखा जाए। इसके साथ कोर्ट ने निर्देश दिया कि चंडीगढ़ निगम की आगामी बैठक स्थगित रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारी चेतना को संतुष्ट करना होगा, नहीं तो नए सिरे से चुनाव कराने होंगे। मामले में अब अगली सुनवाई बारह फरवरी को होगी। लोकसभा चुनाव से पहले उद्धव ठाकरे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना दोस्त बताया है। उद्धव ने कहा, मोदी जी हम कभी आपके दुश्मन नहीं थे, हम हमेशा आपके साथ थे। आज भी शिवसेना आपके साथ है। हमने पिछली बार अपने गठबंधन के लिए चुनाव प्रचार किया था, आपने हमें खुद से दूर कर दिया।
उद्धव सिंधुदुर्ग में 4 फरवरी को एक कार्यक्रम में बोल रहे थे। ठाकरे ने bjp पर कई आरोप लगाए। उन्होंने कहा, पीएम लगातार महाराष्ट्र के दौरे कर रहे हैं। वे जब भी यहाँ आते हैं कुछ न कुछ गुजरात ले जाते हैं। हम उनसे ये कहना चाहते हैं कि हमारी बात मन की बात नहीं, दिल की बात है। हमारे मन में अंधेरा हो सकता है पर दिल में नहीं। मैं केवल तानाशाहों और झूठों के खिलाफ हूँ। भ्रष्टाचार को लेकर राजस्थान सीएम भजनलाल सरकार एक्शन मोड में नजर आए। सीएम भजनलाल ने कर्मचारियों के भ्रष्टाचार और कदाचार को लेकर सख्ती दिखाई। वहीं अच्छे कार्य करने पर तोहफा दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने कहा कि राज्य सरकार में उत्कृष्ट कार्य करने वालों को और संभव प्रोत्साहित किया जाएगा, लेकिन जो भी कार्मिक भ्रष्टाचार और कदाचार में लिप्त पाया जाएगा उसे किसी भी हालत में बख्शा नहीं जाएगा। राजस्थान में पिछले पांच सालों में congress ने रेवड़ियां बांटने के सिवाय कोई काम नहीं किया। झूठ बोलकर सत्ता में आई congress ने किसानों का कर्ज माफ करने, बेरोजगारों को भत्ता देने जैसे अनेक वादे किए थे, पर राजस्थान में इन्होंने कोई काम नहीं किया। वहीं दूसरी ओर राजस्थान पिछले पांच सालों में भ्रष्टाचार, दलित अत्याचार, महिला अत्याचार में नंबर वन बन गया है। ये बात राजस्थान के उप मुख्यमंत्री prem chand bairwa ने भाजपा भीलवाड़ा जिला कार्यालय पर मीडिया से रूबरू होते हुए कही। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की कथनी करनी में कभी फर्क नहीं रहा है। भाजपा ने जो वादे राजस्थान की जनता से किए हैं उन्हें ये डबल इंजन सरकार सौ प्रतिशत पूरा करेगी। राजस्थान की जनता ने भाजपा पर अपना शत प्रतिशत विश्वास जताया है। आने वाले लोकसभा चुनाव में भी पार्टी सभी पच्चीस सीटें जीतेगी। जलदाय विभाग में एक बार फिर से फर्जी प्रमाण का मामला सामने आया है। अब की बार जयपुर नॉर्थ थर्ड में फर्जीवाड़े का मामला सामने आया है। तत्कालीन एक्सीएन गिरीश जैन ने एक ही डिस्पैच नंबर और एक ही तारीख के दो प्रमाण पत्र जारी कर दिए। इतना ही नहीं, एक सर्टिफिकेट में तो कंस्ट्रक्शन और कमीशनिंग पूरा होना बताया, जिसमें गिरीश जैन ने बाड़मेर डिवीजन की सील लगा दी, जबकि दूसरे प्रमाण पत्र में सिर्फ कंस्ट्रक्शन का प्रमाण पत्र दिया गया। गौर करने वाली बात यह है कि सी डब्ल्यू आर की कमीशनिंग को मेजरमेंट बुक में कहीं उल्लेख नहीं है। इस संबंध में वर्तमान एक्सीएन निशा शर्मा ने रिपोर्ट सौंप दी है। अतिरिक्त मुख्य अभियंता अजय सिंह राठौड़ का कहना है कि जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। केंद्र सरकार ने वित्तीय वर्ष 2024-25 के लेखानुदान के तहत अजमेर मंडल को नई लाइन और आरयूबी के लिए बजट आवंटन किया है। इनसे अजमेर मंडल में रेल लाइन का सुदृढ़ीकरण, दोहरीकरण और आमान परिवर्तन व अन्य कार्य हो सकेंगे। राजस्थान congress प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने सोमवार को प्रदेश की भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि वो हमारे कामों में गड़बड़ी की बात करते हैं, यदि गड़बड़ी आती है तो कार्रवाई भी करें, उन्हें किसने रोका है, जांच करनी है तो करो, उनकी कलम में स्याही नहीं तो हम दवात भेज देते हैं। डोटासरा ने सोमवार को संवाद कार्यक्रम के लिए चूरू जाते समय फतेहपुर में हाईवे पर मीडिया से बातचीत के दौरान ये बात कही। डोटासरा का फतेहपुर विधायक हाकम अली के नेतृत्व में स्वागत किया गया।
congress पार्टी आगामी लोकसभा चुनाव को पूरी तैयारी के साथ लड़ना चाहती है। इसको लेकर बूंदी क्षेत्र में पर्यवेक्षकों को भेजा जा रहा है और उम्मीदवारों के चयन को लेकर पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं से राय ली जा रही है। कोटा बूंदी लोकसभा सीट के congress पर्यवेक्षक पूर्व मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास, मुरारी लाल मीणा बूंदी पहुंचे, जहां देवपुरा महावीर मैरिज गार्डन में congress पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं की बैठक लेकर लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चा की। अयोध्या में प्रभु श्री राम के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा होने के बाद रेल विभाग की ओर से आस्था स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है। इसके तहत सोमवार को देवस्थान विभाग की ओर से यात्रियों की एक ट्रेन जोधपुर के भगत की कोठी रेलवे स्टेशन से अयोध्या के लिए रवाना हुई। ट्रेन को कैबिनेट मंत्री जोराराम कुमावत ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। देवस्थान विभाग की ओर से वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना 2023 के तहत 5 फरवरी को पहली ट्रेन अयोध्या के लिए चलाई गई। इस ट्रेन में जोधपुर संभाग सहित बीकानेर और हनुमानगढ़ जिले के 720 यात्रियों को अयोध्या, हरिद्वार और ऋषिकेश की यात्रा करवाई जाएगी। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने सोमवार 5 फरवरी को आप नेता मनीष सिसोदिया को कस्टडी पैरोल के तहत सप्ताह में एक बार अपनी बीमार पत्नी से मिलने की अनुमति दे दी है। इस दौरान डॉक्टर भी उनसे आ, मिल सकेंगे। ये व्यवस्था कोर्ट के अगले आदेश तक जारी रहेगी। सिसोदिया की नियमित जमानत पर अगली सुनवाई 12 फरवरी को दोपहर दो बजे की जाएगी। बारां जिला मुख्यालय स्थित परिवहन विभाग कार्यालय में बिना ड्राइविंग टेस्ट के ही राजस्व वसूली का लक्ष्य पूरा करने के लिए धड़ल्ले से लाइसेंस बनाए जा रहे हैं। अधिकारियों की इसी लापरवाही और अनदेखी के चलते जिले में लगातार सड़क हादसे में लोग जान गंवा रहे हैं। लाइसेंस बनाने की प्रक्रिया में दलालों अधिकारियों के दखल रोकने और ड्राइविंग में परफेक्ट लोगों को लाइसेंस देने के उद्देश्य से कई जिलों में ऑटोमेटेड ड्राइविंग ट्रैक बनवाए जा रहे हैं। साल 2019 की बजट घोषणा के तहत 12 जिला मुख्यालय पर भी करीब एक करोड़ बयालीस लाख रुपए की लागत से ऑटोमेटेड ड्राइविंग ट्रैक प्रस्तावित है, जिसका बजट स्वीकृति होने के बाद भी यहां ऑटोमेटेड ड्राइविंग ट्रैक नहीं बन पाया था। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के 14 फरवरी को प्रस्तावित मेहंदीपुर बालाजी दौरे को लेकर प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है। सार्वजनिक निर्माण विभाग ने मीन भगवान मंदिर के पीछे स्थित भूमि का समतलीकरण करने के बाद हेलीपैड निर्माण की प्रक्रिया शुरू कर दी है। यहां हेलीपैड बनाए जाएंगे। इसे लेकर सोमवार पीडब्ल्यूडी के एएन फूल सिंह मीणा के निर्देशन में विभाग के अधिकारी कर्मचारियों ने मंदिर के पीछे समतल की गई भूमि की पैमाइश की। अगर आप कहीं काम के सिलसिले में या फिर घूमने जा रहे हैं तो जरा आपकी यात्रा के लिए जो ट्रेन आपने सोच रखा है वो कहीं कैंसिल तो नहीं हुई, ये आप चेक कर लें। यार्ड रिमॉडलिंग कार्य के कारण रेल यातायात प्रभावित रहेगा, जिसके कारण रद्द रेल सेवाओं की अवधि में विस्तार किया गया है। उत्तर मध्य रेलवे के आगरा मंडल पर पलवल मथुरा रेलखंड के मध्य स्थित मथुरा जंक्शन पर यार्ड रिमॉडलिंग कार्य के लिए नॉन इंटरलॉकिंग कार्य किया जा रहा था। कार्य में बढ़ोतरी के कारण प्रभावित रेल सेवाओं की रद्दीकरण की अवधि में विस्तार किया जा रहा है।
तो फिलहाल खास खबरों में इतना ही। ताज़ा खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।